जो business करना चाहते हैं उसमें ऑलरेडी हजारों लाखों लोग पहले से हैं। मोस्ट ऑफ the time हर व्यक्ति तीन चार घंटे का आपके पास बहुत सारा एक्स्ट्रा टाइम होता है ये सब कुछ करने के लिए, और उस business के बाद अपार संभावनाएं आपके सामने खुल जाती हैं।
This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India.
Hi friends, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं how to start business with job. अगर आप ऑलरेडी job कर रहे हैं तो उसके साथ साथ business कैसे शुरू करें। आप जानते हैं कि मारवाड़ी business में बहुत तेज होते हैं, उनको जिस इंडस्ट्री में business करना होता है ना, उसी इंडस्ट्री में या तो वो job करते हैं या job करते करते पहले business को सेट करते हैं और बाद में job को छोड़ते हैं। आज यही महत्वपूर्ण बात हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप कहीं पर job करते हैं तो सबसे पहले आप देखिए आपका job का प्रोफाइल क्या है, किस प्रोफाइल में आप job करते हैं। सेल्स में है, marketing में है, प्रोडक्शन में है, मैनेजमेंट में है, डिजाइनिंग में है, digital में है, किस प्रोफाइल का आपका job है। आप किसी भी प्रोफाइल में job करते हो, आपके job के जो वर्किंग आवर्स है ना वो फिक्स होते हैं। और हर व्यक्ति को जब वो job के लिए अप्लाई करता है ना तभी उसका टाइम फिक्स हो जाता है कि आपका जो वर्किंग आवर होगा सुबह नौ से शाम को पाँच बजे तक होगा, या दस से सात बजे तक होगा, या छः से नौ बजे तक होगा। कोई भी एक वर्किंग आवर फिक्स होते हैं। और बहुत सारे लोग तो ऐसी job करते हैं जिनमें उनके पास भरपूर समय होता है, जैसे सुबह छः बजे से लेकर और बारह एक बजे तक वो काम करते हैं। तो ये आपको पता होता है आपके वर्किंग आवर्स क्या हैं, अपने वर्किंग आवर्स को कैसे मैनेज करना है, अब हम इस पर बात करेंगे। दूसरा, आपके जो वर्किंग डेज हैं ये भी फिक्स होते हैं। Most of the time Monday to Saturday या मंडे टू फ्राइडे, या आपको एक दिन या दो दिन का ऑफ मिलता है। ज़रूरत है सही तरीके से इस टाइम के मैनेजमेंट को समझने की और उस टाइम को ऐसे मैनेज करने की कि आप job करते करते धीरे धीरे अपने business को सेट कर लें, और जब आपकी business से आने वाली अर्निंग आपकी job की अर्निंग से ज़्यादा हो जाए तब आप आसानी से job को छोड़ सकें। और यही मारवाड़ीज भी करते हैं। तो आपको क्या करना है, किसी भी business को करने के लिए सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है आपके पास कितने एक्स्ट्रा वर्किंग आवर्स हैं। मोस्ट ऑफ the time हर व्यक्ति तीन चार घंटे का समय निकाल सकता है। और वैसे भी रियल बिजनेसमैन को भी देखेंगे ना आप, तो सारे प्रोडक्टिव टाइम में जो उसका नेट जो शेल टाइम जो बचता है वो तीन चार घंटे का ही बचता है, बाकी सारा time most of the time businessman waste कर देता है। तो आपको वही नेट शेल आपका टाइम निकालना है। दूसरा, आपके वर्किंग डेज जो हैं उसमें से कौन कौन से एक्स्ट्रा वर्किंग डेज आप निकाल सकते हैं अपने business से, है ना, अपने job से, तो ये आपको कैलकुलेट करना है। ये दोनों चीज़ें कैलकुलेट करने का तरीका क्या है, आपकी वर्किंग आवर्स क्या है। सुबह दस से पाँच है तो आपके पास पाँच बजे से लेकर रात को नौ दस बजे तक का टाइम है। आपके एक्स्ट्रा वर्किंग डेज क्या है, आप मंडे टू फ्राइडे करते हैं तो सैटरडे या संडे आपका एक्स्ट्रा आपके पास वर्किंग डे है। सबसे पहले ये कैलकुलेट करें। दूसरा, जिस भी इंडस्ट्री में आप काम करना चाहते हैं ना, जो भी प्रोडक्ट, जो भी सर्विस या जिस भी तरह के इंडस्ट्री को आप कैप्चर करना चाहते हैं, उसमें business करना चाहते हैं, उसको आइडेंटिफाई करें। सबसे पहला काम क्या करना होगा, आप अपने business को एज ए पार्ट टाइम करें। और आज पार्ट टाइम business करने के लिए वही एक्स्ट्रा टाइम आपको चाहिए जिस एक्स्ट्रा टाइम के बारे में मैं आपसे अभी बात कर रहा था। तो सबसे पहले अपने एक्स्ट्रा टाइम की कैलकुलेशन करें कि कितना है। सिलेक्ट अ प्रोडक्ट और सर्विस और इंडस्ट्री। सबसे पहला काम आपको क्या करना है, आप किस तरह के प्रोडक्ट में डील करना चाहते हैं। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो आपको रेडी टू मूव मिलते हैं, रेडी टू सप्लाई मिलते हैं। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो मेक टू ऑर्डर हैं। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जिनका ऑर्डर आज प्लेस हुआ है, उसकी सप्लाई तीन महीने बाद जाएगी। तो आपको ये देखना है कि किस तरह के प्रोडक्ट या किस तरह की सर्विस या किस तरह की इंडस्ट्री में आप जाना चाहते हैं। दूसरा, get information from vendor, supplier and company. आप जो business करना चाहते हैं उसमें ऑलरेडी हज़ारों लाखों लोग पहले से हैं, तो सबसे पहले उस तरह की कंपनी से, वेंडर से, सप्लायर से उसकी इंफॉर्मेशन लें एज ए बायर। अगर आप बायर होते और आपको वो प्रोडक्ट खरीदना होता तो आपके क्या प्रश्न होते, आप किस तरह से बात करते, आप कैसे उनसे कोटेशन मंगाते, कैसे कैटलॉग मंगाते, कैसे ब्रोशर मंगाते या सैंपल मंगाते। वही सारा काम एज ए बायर जो आप करते वही काम आपको पहले करना है। आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, प्रोडक्ट की नॉलेज लेनी है और उसके बाद में जब आपको प्रोडक्ट की बहुत सारी नॉलेज हो जाए तब नेक्स्ट वेंडर से आप एज ए बायर नहीं एज ए कंपनी बात करेंगे। और जब आप एज ए कंपनी बात करेंगे तो जब आपको as a buyer selling price मिल रहा था, अब आपके पास पूरी नॉलेज भी है प्रोडक्ट की, सर्विस की, अब आपको जो मिलेगा वो कॉस्ट प्राइस मिलेगा कि किस प्राइस पर आपको वो मटेरियल सप्लाई मिल सकता है। दूसरा, नो योर मार्केट. आप ये देखिए कि उस प्रोडक्ट या सर्विस के लिए राइट मार्केट कौन सी है। आपका किसी कोई सिटी भी हो सकती है, कोई जोन भी हो सकता है, कोई डिस्ट्रिक्ट भी हो सकता है, कोई कंट्री भी हो सकती है। तो अपनी मार्केट को सर्च करें कि कौन सी ऐसी मार्केट है जहां उस तरह के प्रोडक्ट्स आसानी से सेल किए जाते हैं। स्टार्ट फाइंडिंग बायर। आपके पास तीन चार घंटे का जो एक्स्ट्रा टाइम है ना, ये सारा का सारा टाइम आप लगाएं होमवर्क करने के बाद। स्टार्ट फाइंडिंग बायर, नए नए बायर्स को ढूंढना शुरू करो। और बायर ढूंढने का तरीका क्या है, आप online India Mart, Trade India, Exporter India, Alibaba, Google या कंपनीज की डायरेक्ट वेबसाइट्स को सर्च करके या प्रोडक्ट को डायरेक्ट सर्च करके भी उनके बायर्स को ढूंढ सकते हैं। बायर मैंने क्यों कहा, आपको लगेगा यहाँ तो वो लोग होंगे जो सप्लाई करते हैं। नहीं, हर व्यक्ति मैन्युफैक्चरिंग करके सप्लाई नहीं करता, बहुत सारे लोग ट्रेडर भी होते हैं और ट्रेडर भी कहीं ना कहीं से मटेरियल खरीदते हैं। तो जब आप उन लोगों से बात करते हैं तो पता चल जाता है ये व्यक्ति मैन्युफैक्चरर है या ट्रेडर है। अगर ट्रेडर है तो वो भी कहीं से सप्लाई लेता होगा। तो आप उनको अपनी कॉस्टिंग भेजें, अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन भेजें, अपनी प्राइस लिस्ट भेजें। उसके बाद सेंड इन्फॉर्मेशन टू बायर, जो आपके लिए एक प्रोस्पेक्टिव बायर है, जो लीड आपने जनरेट की है। अब क्या होगा, हमारी कंपनी में जब हम काम करते हैं ना तो हम ऑन ऑन एवरेज पचास से लेकर और सौ लीड पर डे जनरेट करते हैं। इसका मतलब महीने में छब्बीस दिन होते हैं, तो तेरह सौ से छब्बीस सौ लीड हम लोग पर मंथ जनरेट करते हैं। अब जब इतने लोगों को इन्फॉर्मेशन भेजते हैं ना तो उनमें से दस परसेंट मैच्योरिटी आई जाती है, मतलब तेरह सौ लोगों में से एक सौ तीस लोग ऐसे होंगे जो आपसे मटेरियल लेने के लिए तैयार होंगे। आस्क फॉर ऑर्डर कंफर्मेशन, उन्होंने आपके प्रोडक्ट को देख लिया, अपनी इन्फॉर्मेशन देख लिया, प्राइस लिस्ट देख ली, सैम्पलिंग अगर आप करना चाहें तो सैम्पलिंग भी कर सकते हैं, और उन्होंने आपको सब कुछ देखने के बाद सेटिस्फेक्शन हो गया। अब आप उनसे बात करें कि वो ऑर्डर कंफर्म करें, और जैसे ही वो ऑर्डर कंफर्मेशन देते हैं, गेट एडवांस पेमेंट, उनसे एडवांस पेमेंट लें। आपके पास बहुत सारा एक्स्ट्रा टाइम होता है ये सब कुछ करने के लिए। फिर बाय प्रोडक्ट फ्रॉम वेंडर, मैंने क्या कहा था, आप वेंडर को स्टडी करें, यहाँ बताया था ना, वेंडर को स्टडी करें, get information from vendor. Vendor ने आपको सप्लाई रेट भी दे दिया। अब जैसे ही ऑर्डर कंफर्मेशन आपके पास आया, वो उठा के आपने अपने वेंडर, अपने सप्लायर को दिया जिसको, जो आपको बेस्ट रेट प्रोवाइड कर रहा है, और उससे मटेरियल लिया और मटेरियल सप्लाई कर दिया अपने बायर के पास। धीरे धीरे ये फ्रीक्वेंसी आप बढ़ाते चले गए। अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, how I started import and export business, या मेरा पहला एक्सपोर्ट कैसे मैंने किया, मैंने अपना फैक्ट्री सेटअप कैसे लगाया, है ना। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं जब आप एज अ पार्ट टाइम किसी business को शुरू करना चाहते हैं। और जिस दिन आपकी एवरेज सेल इतनी हो जाए कि उसका जो एवरेज मार्जिन है वो आपकी सैलरी से लगभग दुगना हो जाए, तो धीरे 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 करके आप अपनी job को आसानी से छोड़ सकते हैं और उसके बाद उसी business को फुल टाइम कर सकते हैं। ज़रूरत है केवल और केवल अपने मन में वो दृढ़ विश्वास बनाने की कि हाँ मुझे business करना है, और उस business को करने के लिए job के वर्किंग आवर्स के अलावा मैं कितना एफर्ट एक्स्ट्रा करने के लिए तैयार हूँ, मैं अपनी लाइफ की क्या-क्या चीज़ें त्यागने के लिए तैयार हूँ, मैं अपना कितना फ्रेंड सर्कल को दिया हुआ समय बचा सकता हूँ, कितना एक्स्ट्रा वेस्ट किया गया समय बचा सकता हूँ, कितना सोशल मीडिया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर लगाया हुआ एक्स्ट्रा समय एंटरटेनमेंट के लिए उसको बचा सकता हूँ, और कैसे अपने समय का सही यूटिलाइजेशन करके job के साथ साथ business शुरू कर सकता हूँ। और उस business के बाद अपार संभावनाएं आपके सामने खुल जाती हैं, क्योंकि कहते हैं ना स्काई इज़ द लिमिट, तो आपके पास स्काई इज़ द लिमिट आपको मिलता है, आप कितना भी पैसा कमा सकते हैं। ये निर्भर करता है कि आप कैसे डिसीजन लेते हैं। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और business से रिलेटेड इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।